अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Zayka India. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं सिर्फ 300 ग्राम चिकन से 55 से 60 ब्रेड रोल बनाने की बहुत आसान रेसिपी। और इन ब्रेड रोल्स को बनाकर आप फ्रिज में एक से दो हफ्ते तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आइए देख लेते हैं हमने इन्हें किस तरह से बनाया है। अब सबसे पहले हम चिकन को हल्का सा फ्राई करने के बाद बॉयल करके रखेंगे। इसके लिए एक पैन या कढ़ाई में दो से तीन टेबल स्पून ऑयल गरम करेंगे। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबल स्पून बारीक कटा हुआ लहसुन और दो टेबल स्पून ही बारीक कटा हुआ अदरक। आप यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब लहसुन और अदरक को एक मिनट तक फ्राई कर लेंगे। अब एक मिनट तक लहसुन और अदरक को फ्राई करने के बाद हम इसमें 300 ग्राम बोनलेस चिकन का कीमा ऐड कर देंगे। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से चिकन ले सकते हैं और अगर आपके पास चिकन के बड़े पीसेस हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि बाद में तो हमें चिकन के पीसेस को श्रेड करना होता है। अब चिकन कीमे को लहसुन अदरक के साथ भी चिकन का कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। कीमे का कलर चेंज हो गया है। इस वक्त ही हम चिकन में आधा टीस्पून नमक भी ऐड कर देंगे। नमक डालते ही चिकन ने अपना पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। बस अब हम हाई फ्लेम करके चिकन का ये पानी ड्राई कर लेंगे। ये देखिए धीरे धीरे चिकन का पानी खुश्क होने लगा है। अब हम दो मिनट के लिए चिकन को ढककर पकाएंगे ताकि चिकन गल जाए और जो इसकी कच्ची स्मेल है वो भी निकल जाए। और जब इसका पानी अच्छी तरह से खुश्क हो जाएगा तब हम इसको ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने पर ये इस तरह से बारीक हो जाएगा। ब्रेड रोल बनाने के लिए हमें इसी तरह के बारीक कीमे की ज़रूरत होती है। अब एक कढ़ाई में डालेंगे एक टेबल स्पून बटर। बटर को मेल्ट होने देंगे और बटर के मेल्ट होते ही हम इसमें तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इन्हें एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा कटा हुआ अदरक डालकर फ्राई करेंगे। अब अदरक के साथ साथ ही हम इसमें एक बड़े साइज़ की प्याज, जिसे हमने फाइन चॉप कर लिया है, ये डाल देंगे। अगर आपकी प्याज छोटी है तो आप दो ले सकते हैं। अब प्याज को मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगातार चम्मच चलाते हुए हल्का सा सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें एक कप उबली हुई मटर डाल देंगे। मटर को हमने थोड़े से पानी में आधा टीस्पून नमक डालकर पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लिया था ताकि ये हल्की सी नरम हो जाए। अब एक मिनट के लिए मटर को भी प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। अब एक मिनट के बाद हम इसमें चिकन कीमा डाल देंगे, जिसे हमने फ्राई करने के बाद ग्राइंड करके रखा था। अब कीमे को भी मटर और प्याज के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब इसी तरह से मिक्स करते हुए हमने चिकन को प्याज के साथ एक मिनट तक पका लिया है। अब हम इसमें कुछ पाउडर मसाले ऐड करेंगे। दो टेबल स्पून कुटा हुआ धनिया, एक टेबल स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर और एक टीस्पून चिली फ्लेक्स। ये मसाले डाल देंगे। साथ ही हम इसमें एक टेबल स्पून नमक भी डाल देंगे। ध्यान रहे, चिकन में हम नमक पहले ही डाल चुके हैं। नमक और मसाले आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। अब इन मसालों को चिकन में अच्छी तरह से मिलाएँगे। मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें एक कप बारीक कटी हुई गाजर डाल देंगे और एक कप ही बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद की और कोई सब्ज़ी भी डाल सकते हैं। शिमला मिर्च और गाजर अच्छी तरह से मिक्स हो गई हैं। अब दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर इन सब चीज़ों को ढककर पकने देंगे ताकि ये हल्की सी सॉफ्ट हो जाएँ। और अब दो मिनट के बाद एक बार इसमें चम्मच चला देंगे और गैस को बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा होने देंगे। एक बड़े बर्तन में हमने आठ ब्रेड के पीस लिए हैं और आधा गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा दूध लिया है। दूध को ब्रेड के ऊपर सभी साइडों में अच्छी तरह से पोर कर देंगे और अब पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ब्रेड अच्छी तरह से दूध को सोख कर ले। और पाँच मिनट के बाद देखिए ब्रेड काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। अब हाथ से मिक्स करते हुए इसे इस तरह से मैश कर लेंगे। ब्रेड को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। ये हमने चार उबले हुए आलू अच्छे से मैश करके लिए हैं। ये आलू इसमें डाल देंगे। आलूओं के अलावा ये हमने एक कप से थोड़ा सा कम मोज़रेला चीज़ को ग्रेट करके लिया है। आप अगर नहीं डालना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। गर्मी की वजह से देखिए चीज़ पिघलने लगी है। अब ये हमने आधा कप कटा हुआ हरा धनिया लिया है, ये डाल देंगे। आधा टीस्पून नमक लिया है, ये डाल देंगे। आधा टीस्पून चिली फ्लेक्स डाल देंगे। आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। और बाइंडिंग के लिए हम इसमें चार टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे। और अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर मिक्सचर हमें थोड़ा सा पतला लगेगा तो हम इसमें दो से तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और डाल देंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं, आप देख सकते हैं मिक्सचर बिल्कुल भी पतला नहीं है, एकदम सही है। हमें ऐसा ही मिक्सचर चाहिए था। अब इसमें चिकन और सब्जियां जो ठंडी हो चुकी हैं वो भी डाल देंगे।
एक टेबल स्पून भर के बटर डाल देंगे। आप बटर की जगह ऑयल भी ले सकते हैं। और अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसी वक्त आप इसमें नमक भी चेक कर सकते हैं। अगर कम लगे तो थोड़ा सा नमक ऐड कर सकते हैं। अब ये मिक्सचर रोल बनाने के लिए रेडी हो चुका है। अब हाथ पर हल्का सा ऑयल लगाएँगे और मिक्सचर का थोड़ा सा पोर्शन हाथ में लेकर गोलाई में इस तरह से स्मूथ कर लेंगे। फिर इस तरह से सिलेंड्रिकल शेप दे देंगे, यानी इसे लंबाई में बड़ा कर लेंगे, अच्छे से प्लेन कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा रोल बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरह से हम सभी रोल बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सभी रोल बनाकर रेडी कर लिए हैं। 300 ग्राम चिकन और थोड़ी थोड़ी सब्जियों को मिक्स करके हमने 55 रोल बनाकर रेडी किए हैं। अब नेक्स्ट हमने एक बॉल में थोड़ी सी मैदा ले ली है और ये दो अंडे लिए हैं। अंडे में हम थोड़ी सी यानी वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च और वन फोर्थ टी स्पून ही नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। और ये हमने एक प्लेट में ब्रेड क्रम्स लिए हैं। ब्रेड को तोड़कर मिक्सी में बारीक करके पीस के हमने फ्रेश ब्रेड क्रम्स बना लिए हैं। अब सबसे पहले एक रोल लेंगे और रोल को मैदा में अच्छी तरह से डस्ट कर लेंगे। मैदा में डस्ट करने के बाद रोल को अंडे के घोल में डिप करेंगे और लास्ट में इसे ब्रेड क्रम्ब से अच्छी तरह से हाथ से कोट कर लेंगे। तो ये हमारा रोल अच्छे से कोट हो गया है। इसी तरह से हम सभी रोल रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए हमने सभी रोल मैदा, अंडे और ब्रेड क्रम्स के साथ कोट कर लिए हैं। आप चाहें तो इन्हें एयर टाइट कंटेनर में एक से दो हफ़्ते तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। दो घंटे फ्रीज़र में रखिए ताकि ये अच्छे से हार्ड हो जाएँ। उसके बाद आप इन्हें फ्रिज में रख सकते हैं। हम आधे से ज़्यादा रोल अभी कंटेनर में डालकर फ्रीज़र में रख देंगे और थोड़े से रोल अभी अफ्तारी के लिए फ्राई करेंगे। अब इन्हें फ्राई करने के लिए ऑयल को हमने हाई हीट पर अच्छे से गर्म करने के बाद फ्लेम को मीडियम कर लिया है। क्योंकि हमारे रोल में सभी चीज़ें अच्छे से पकी हुई हैं, इसलिए हमें इन्हें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अब ऑयल में रोल को फ्राई करने के लिए डाल देंगे और एक मिनट तक इन्हें ऐसे ही फ्राई होने देंगे। अब दोनों साइडों से उलटते पलटते हुए इन्हें अच्छी तरह से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे।
ये देखिए, रोल पर बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। हमने मीडियम फ्लेम पर इन्हें अच्छा सा क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया है। अब इन्हें हम ऑयल से निकाल कर एक स्ट्रेनर में रख लेंगे ताकि इनका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। और इसी तरह से बाकी के रोल भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए व्यूअर्स, हमारे बहुत ही मज़ेदार अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी ब्रेड रोल बनकर तैयार हुए हैं। एक रोल हम आपको तोड़कर भी दिखाते हैं। ये देखिए, है ना मज़ेदार? तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को इस रमज़ान में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।